आप सभी साथियों का स्वागत है एक और महत्वपूर्ण वीडियो में। इस वीडियो में आज बात करने वाले PLACEMENT के ऊपर। ये वीडियो उन सभी लोगों के लिए होगा जो लोग अभी डिप्लोमा कर रहे होंगे या फिर करने के बारे में सोच रहे होंगे। मतलब 2019-22 सेशन का, 2020 सेशन का, दो, 2021 में नाम लिखवाने वाले, एडमिशन लेने वाले उन सभी लोगों के लिए। आपके मन में काफ़ी दिन से ये प्रश्न था PLACEMENT के ऊपर। आप लोग मेरे लाइव वीडियोस में कमेंट करते थे कि PLACEMENT कहाँ मिलती है, किस ब्रांच को PLACEMENT मिलती है, किस कॉलेज में PLACEMENT मिलती है, ये सब चीज़ के ऊपर सभी चीज़ आज मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपको हर एक अपडेट्स मेरे द्वारा मिलते रहे। चलिए इस वीडियो में आगे बढ़ते और समझते कहाँ कहाँ मिलता है PLACEMENT, किस कंडीशन में मिलता है, कौन कौन से ब्रांच को मिलता है। पूरे वीडियो को अंत तक देखिएगा। देखिए, कोई भी लिमिटेड कंपनी है, पॉलिटेक्निक कॉलेज में अधिकतर आपको 99% क्या देखने को मिलेगा, कोई भी लिमिटेड कंपनी मतलब क्या, कोई भी प्राइवेट कंपनी के द्वारा आपको PLACEMENT मिलता है। कोई भी प्राइवेट लिमिटेड कंपनी द्वारा आपको PLACEMENT मिलता है। ये 99% कॉलेज में देखने को मिलता है। अब आपके मन में ये प्रश्न होता होगा कि कौन-कौन से ब्रांच को मिलता है। देखिए, बेसिकली झारखंड में सभी ब्रांचों को मिलता है, यहाँ तक कि सीएस को भी मिलता है PLACEMENT. इलेक्ट्रिकल से हो, मैकेनिकल से हो, सिविल से हो, सीएस से हो, ट्रिपल ई ब्रांच से होइए या फिर ईसीई ब्रांच से होइए, ऑटोमोबाइल से होइए, ऑटोमोबाइल मैकेनिकल से होइए, मतलब कोई भी ब्रांच हो, यहाँ तक कि फूड टेक्नोलॉजी से भी मिलती है PLACEMENT. तो सभी ब्रांचों को PLACEMENT मिलती है, बस माइनिंग को छोड़कर। हो सके तो माइनिंग को भी अब आने वाले समय में PLACEMENT मिलेगी प्राइवेट कंपनी में, मगर अभी तक माइनिंग को नहीं मिलता, बाकी सभी लोगों को मिलता है। ठीक है, अब आपके मन में एक और प्रश्न होगा किस किस कॉलेज में मिलता है। देखिए, जितने भी गवर्नमेंट कॉलेज है वहाँ पे PLACEMENT मिलता है या फिर ppp mode में मिलता है या प्राइवेट मोड में मिलता है। देखिए, सबसे ज-, जानकारी के लिए मैं बता देना चाहता हूँ कि 100% PLACEMENT कहीं पे भी नहीं होती है। 100% PLACEMENT कहीं पे भी नहीं होती, चाहे वो गवर्नमेंट हो, पीपीपी हो या प्राइवेट हो। पर हाँ, अधिकतर PLACEMENT हमेशा प्राइवेट कॉलेज में और ppp mode कॉलेज में ही देखने को मिलता है। अधिकतर PLACEMENT इसलिए मिलता देखने को क्योंकि यहाँ बच्चे पैसा लगाकर पढ़ाई कर रहे होते हैं, चाहे वो फ्री सीट से पढ़ रहे हो या फिर यहाँ पेमेंट सीट से पढ़ रहे हो। तो इस कॉलेज में एक अच्छा खासा PLACEMENT देखने को मिलता है with respect to government college. Government sector में भी आती है PLACEMENT, मगर हाँ यहाँ अच्छी आती है, यहाँ भी, भी अच्छी आती है। यहाँ पर आप बात करिएगा जीपी धनबाद में अच्छी PLACEMENT है, जीपी आदित्यपुर में PLACEMENT है, जीपी दुमका में PLACEMENT है। तो यहाँ के गवर्नमेंट कॉलेज में भी PLACEMENT आती है। यहाँ तक कि जगन्नाथपुर, खरसावां, सिमडेगा, लातेहार सभी जगह आना स्टार्ट हो चुकी है। मगर हाँ, ppp mode और प्राइवेट मोड में PLACEMENT होती है, ये मैं अपने आँखों से देख चुका हूँ। क्योंकि अधिकतर जब भी पास आउट का समय आता है सबसे पहले PLACEMENT ड्राइव कौन स्टार्ट करता है, प्राइवेट कॉलेज और ppp mode कॉलेज, क्योंकि इनके पास क्या होती है, प्राइवेट कंपनी के बहुत सारे इनका टचअप में होता है।
गवर्नमेंट सेक्टर में क्या होती है, या तो कंपनी आएगी तो बहुत अच्छा कंपनी आएगी, पीएसयू कंपनी आएगी, मतलब आधा सरकारी आधा प्राइवेट, या फिर फुल्ली प्राइवेट आती है। अब कंपनी का क्या रिक्वायरमेंट होता है, चलिए कंपनी तो आ गई, किसी कॉलेज, एक कॉलेज है ये वाला, इस कॉलेज में PLACEMENT कंपनी आ गई, अब इनका कुछ रिक्वायरमेंट होता होगा, उस रिक्वायरमेंट को फुलफिल कर पाएगा तो PLACEMENT होगा, नहीं कर पाएगा तो नहीं होगा। चलिए उसको समझते हैं। सबसे नंबर वन में होता है आपका सीवी। सीवी बोलिए या फिर रिज्यूम बोलिए। अब देखिए सीवी क्या होता है, रिज्यूम क्या होता है, ये कभी हम आपको अपकमिंग वीडियोस में बता देंगे। अगर इस वीडियो में वन के लाइक आ जाएगा, वन के लाइक, तो हम सीवी किस तरह बनता है, रिज्यूम किसको बोलता है, किस किस बातों को ध्यान रखना, और आपका सीवी और रिज्यूम यूनिक कैसे हो। बाकी बच्चों के बाद भी सीवी और रिज्यूम होगा, मगर आपका सीवी और रिज्यूम यूनिक, यूनिक कैसे हो, क्या कंडीशन में इसको आप अलग बना सकते हो बाकियों से, वो मैं समझा दूँगा, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले क्या होना चाहिए कि सीवी, ठीक है। दूसरा चीज़ कि आपका किसी भी सब्जेक्ट में, मतलब किसी भी सेमेस्टर में बैक नहीं होना चाहिए। अगर एक भी सेमेस्टर में एक भी पेपर में बैक होगा तो आपको PLACEMENT नहीं मिलेगी, मिलेगी कि आपको बैठने ही नहीं मिलेगी PLACEMENT में, ठीक ना। तीसरी चीज़ क्या ध्यान रखना है आपको कि आपका सभी सेमेस्टर में सिक्सटी परसेंट से ऊपर हो, यहाँ तक कि आप लाइए सेवेंटी फाइव परसेंट से ऊपर, ताकि आपके नाम के आगे में आई और डी लग सके। अब ये डी और आई क्या होता है ये वीडियो को मैं अंत पार्ट में बताने वाला हूँ, ठीक है, देखिएगा। और चौथा चीज़ क्या है कि आपका क्लास टेंथ में या फिर अगर आपने ट्वेल्थ किया है तो टेंथ या ट्वेल्थ में आपका फिफ्टी परसेंट से अगर मार्क्स ऊपर है तो आपको माना जाता है अच्छा बच्चा विथ रिस्पेक्ट टू कंपनी के नज़र में, ठीक है। दूसरी चीज़ क्या कि आपका कोई भी तरह का आपराधिक मतलब दस्तावेज में आप फंसे ना हो, कोई भी केस मुकदमा आपके ऊपर ना हो, ये सब चीज़ को ध्यान रखा जाता है। उसके बाद में ये सब चीज़ को देने के बाद में आपको PLACEMENT की ड्राइव में पार्टिसिपेट का मौका मिलता है, मतलब आपको PLACEMENT मिलेगी ये गारंटी नहीं है, पार्टिसिपेट कर सकते हो। उसके बाद में क्या होगा, आपका रिटर्न एग्ज़ाम होगा, रिटर्न एग्ज़ाम होगा, वो हो सके वो एमसीक्यू हो, हो सके वो सब्जेक्टिव हो, वो डिपेंड करता है कंपनी के प्रोटोकॉल में, ठीक है। एग्ज़ाम होगा, फिर क्या होगा, इंटरव्यू होगा, इंटरव्यू होगा, उसके बाद में क्या होगा, आपका ग्रुप डिस्कशन होगा, जीडी होगा, ग्रुप डिस्कशन। ये ग्रुप डिस्कशन में कौन लोग बैठते हैं ये मैं आने वाली वीडियोस में बता दूँगा, ठीक है। ये सब कंडीशन में आपको PLACEMENT हो सकती है। उसके बाद में अगर आप कंपनी से उम्मीद करते हो कि आपको मिलेगा बीस हज़ार, पंद्रह हज़ार, बारह हज़ार, तो वो कंपनी डिसाइड करती है कि आपको क्या मिलेगा। अधिकतर कॉलेज में आठ से लेके अठारह हज़ार के तक मिलती है, कहीं कहीं बीस से लेके तीस हज़ार रुपया तक भी मिलती है, ठीक है। ये डिपेंड करता है कौन सा कंपनी में आपका PLACEMENT हो रहा है।
चलिए अब समझते हैं ये आई और डी क्या होता है। देखिए आई और डी मतलब क्या होता है, जिनका जिनका सिक्सटी परसेंट से ऊपर नंबर आएगा। छः सेमेस्टर होने वाला आप लोगों का, माइनिंग को छोड़ के मैं बात कर रहा हूँ। छः सेमेस्टर मतलब छः बार एग्जाम, अगर छः बार आप सिक्सटी परसेंट से ऊपर लेके आते हैं तो छः बार सर्टिफिकेट जो मिलेगा आपको, one two three four five six छः सर्टिफिकेट जब डिप्लोमा का मिलेगा आपको तो सब में आई लिखा हुआ रहेगा, मतलब परसेंटेज के नीचे में आपका आई लिखा हुआ रहेगा कि आपने फर्स्ट डिवीजन लेकर आया, फर्स्ट डिवीजन, ठीक है। और अगर सेवेंटी फाइव परसेंट से आप ऊपर लेकर आते हो, किसी बच्चे का सेवेंटी फाइव परसेंट सभी सेमेस्टर में आया, मतलब पहला सेमेस्टर में भी आया, दूसरा में भी आया, तीसरा में भी आया, चौथा में भी, पाँचवा में भी, छः में भी, तो क्या लिखा रहेगा, तब आपका लिखा रहेगा आई, अब ब्रैकेट में डी, डी मतलब डेस्टिनेशन, मतलब आप एक अच्छे बच्चे हो, आपने मेहनत किया उस जगह के लिए। I D सब में लिखा रहेगा कब, जब आपका परसेंटेज रहेगा सेवेंटी फाइव परसेंट से ऊपर। तो प्रयास कीजिएगा पूरे डिप्लोमा में सेवेंटी फाइव परसेंट से ऊपर लेकर आने का, और अपना रिज्यूमे का सही रखिएगा, अपना बैक मत लगाइएगा। जब जिनका सेवेंटी फाइव परसेंट से ऊपर आएगा उनका बैक तो लगेगा ही नहीं लगेगा। तो ये सब चीज़ को देखते हुए अगर आपका रहेगा तो आप पार्टिसिपेट कर सकते हो, और, और पार्टिसिपेट करना मतलब आप रिटन एग्ज़ाम निकालिएगा, आपको इंटरव्यू होगा, फिर जीडी होगा। अब ये जीडी क्या होता है, रिज्यूमे क्या होता है, ये हम एक ही वीडियो में बता देंगे। जब इस वीडियो में वन के लाइक आ जाएगा तो, तो हमको लगेगा कि हाँ आप लोग ऐसे व्यूअर हैं जिनको रियलिटी में जानना था। तो ये आपका फ़र्ज़ बनता है कि इस वीडियो को लाइक कीजिए, अधिक से अधिक शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ठीक है। और किस किस कंपनी में मेरे द्वारा सजेशन, कुछ लोगों जो पास आउट होने वाले होंगे उन्नीस बाईस सेशन का, इन लोगों को कुछ मैं कंपनी का नाम बता दूंगा जिस कंपनी में डायरेक्टली ये चाहे तो बिना कॉलेज की मदद का डायरेक्टली ये अपने रिज्यूमे को भेज के एग्ज़ाम दे के उस कंपनी में जॉब को प्राप्त कर सकते हो डायरेक्टली खुद। ऐसे काफ़ी दोस्त लोग मेरे हैं जो पुणे में काम करने गए हैं, चंडीगढ़ में काम करने गए, हरियाणा में काम करने गए, उड़ीसा में काम करने गए, तो डायरेक्टली अपने बदौलत इन्होंने कंपनी को रिज्यूम भेजा था, वहाँ का एग्ज़ाम को पास किया, वहाँ के चार्ज से बात किया, इंटरव्यू को दिया और डायरेक्टली इन लोगों ने जॉब पा लिया है। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। आशा और उम्मीद है इस वीडियो में वन के लाइक आ जाएगा। लाइक आने पे अगला सीवी वीडियो और आपका आई क्या बोलते हैं कंपनी के नाम वाला वीडियो, ये सब वीडियो जो मैं बताया हूँ वो आ जाएगा, ठीक है।